नमस्कार, ज़ीरो पीरियड के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। हम आज बात करेंगे jawahar navodaya vidyalaya की प्रवेश परीक्षा से संबंधित मानसिक योग्यता परीक्षण के कुछ सवालों पर। जैसा कि आप जानते हैं कि इस पर jnv सीरीज़ के नाम पर मैंने लगातार दो वीडियो डाली है, जिसमें मानसिक योग्यता परीक्षण के कुछ खंडों पर बात की गई है। उसके आगे का पार्ट इस तीसरी वीडियो में आप देख पाएंगे, भाग तीन इसे हम कह सकते हैं, जिसमें आप खंड सात से लेकर के आगे के कुछ खंडों पर देखेंगे कि किस तरह से प्रश्न आते हैं। पिछले परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों और कुछ अलग महत्वपूर्ण प्रश्नों का एक कलेक्शन है, जिसमें हर खंड के पांच-पांच प्रश्न हमने प्रयास किए हैं कि इसमें शामिल करें और इनका एक-एक करके विश्लेषण करें और किस तरह से इसके प्रश्नों के उत्तर हम बना पाएंगे उस पर चर्चा करें। तो आज हम बात करेंगे खंड सात, जहां पर प्रश्न क्रमांक इकतीस से हम शुरुआत करेंगे। एक से लेकर के तीस तक के प्रश्नों को हमने दो खंडों में दो वीडियोस लगातार इसके पहले अपलोड किया है। हमारे चैनल पर जाकर के आप इसको देख सकते हैं। पहली वीडियो में एक से पंद्रह तक और फिर दूसरी वीडियो में सोलह से तीस तक के प्रश्नों का हमने समाधान देखा है, किस तरह से उसके हल बनेंगे। आज हम बात करेंगे प्रश्न क्रमांक इकतीस से, यानी कि इकतीस, क्वेश्चन नंबर इकतीस से हम शुरुआत करते हैं। इसके लिए जो निर्देश है इकतीस से पैंतीस तक के प्रश्नों के लिए, वो मैं पहले आपके लिए पढ़ दूं। प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर एक समस्या आकृति और दाईं ओर चार उत्तराकृतियां दी गई हैं। इस उत्तराकृति को चुनिए जो समस्या आकृति की दर्पण आकृति के बिल्कुल सदृश है। कहने का मतलब आपको इसमें mirror image फाइंड आउट करना है, दर्पण आकृति के बिल्कुल सदृश, मतलब आपको mirror image फाइंड आउट करना है। इसको हम कहते हैं mirror image. तो mirror image कैसे निकालेंगे आप देख लीजिए। पहले आपके पास एक जेड जैसा शेप है और इसके सामने आपने मिरर लगा दिया तो वो किस तरह से दिखेगा ये आपको आइडेंटिफाई करना है। तो ए तो एज इट इज़ है, इसलिए इसकी संभावना खारिज कर दिया हमने। सी भी नहीं हो सकता और डी भी नहीं हो सकता। आप अगर ए और बी को देखें तो ये अपने आप में mirror image दिख रहे हैं और ए जो है बिल्कुल क्वेश्चन फिगर की तरह है। तो इस तरह से अगर आप देखेंगे, आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे तो बी आपके क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन होगा। दूसरा प्रश्न क्या कहता है, आइए देखते हैं। इस प्रश्न में यानी कि बत्तीसवां प्रश्न में एक आकृति दी गई है। इस आकृति के सामने आपने अगर दर्पण लगाया तो चार में से कौन सी आकृति बनेगी ये देखना है हमको। तो ये ए तो वैसे ही खारिज हो गया क्योंकि यहाँ पर हमारे पास अगर ये सर्कल जैसा बना हुआ है तो यहाँ पे गोला ही बनना चाहिए था, तो ये आपका हो ही नहीं सकता। इसमें भी संभावना नहीं है, इसमें भी संभावना नहीं है क्योंकि इसकी आकृति पूरी तरह से बदल गई है। आखिर में डी ही बच जाता है और डी ही इसका करेक्ट ऑप्शन है क्योंकि डी को अगर आप देखें तो मिरर के सामने रखने पर, आकृति को मिरर के सामने रखने पर बिल्कुल यही चित्र दर्पण में बनेगा।
तैंतीसवां सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखें तो इसमें भी आपको एक डमरू जैसी आकृति बनी हुई है और ए में वो पलट गया है तो ए का ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकता, सी का ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि इस तरह से चेक्स नहीं है इसमें, और ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। अब देखते हैं बी में, बी में क्या-क्या बातें हैं जो हमको लग रही हैं कि इसके लिए सही उत्तर हो सकता है। तो पहले तो मिरर आकृति के सामने ये एक दो तीन चार डॉट बने होने चाहिए, बिल्कुल चार डॉट बने हुए हैं। ऊपर क्रॉस है तो क्रॉस ही बनेगा इसका mirror image, तो वो तीनों क्रॉस ऊपर। नीचे प्लस है, प्लस का mirror image प्लस ही बनता है तो वो प्लस ही रहेगा, और बाकी कुछ इस पर परिवर्तन होना नहीं है, इसलिए ऑप्शन बी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। Question number thirty four, question number thirty four में अगर आप देखेंगे तो एक फिगर बना हुआ है, कुछ चिड़िया के आंख जैसा और चोंच जैसा कुछ शेप है ये। और अगर ए देखें तो ए तो बिल्कुल सिमिलर फिगर है, तो इसका सिमिलर फिगर तो बन नहीं सकता मिरर में, तो ये आपका हो ही नहीं सकता, इसका आंसर कट हो गया। बी अगर आप देखेंगे तो बी में आकृति पूरी तरह से बदल गई है, इसकी संभावना भी खत्म हो जाती है, और वही बात डी के साथ भी है। आखिर में बच जाता है सी ऑप्शन। तो ऑप्शन सी में अगर आप एनालिसिस करें तो पूरा का पूरा जो फिगर है वो उसी का mirror image लग रहा है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। चौंतीसवें क्वेश्चन का उत्तर सी हो जाएगा। पैंतीसवें प्रश्न में अगर आप देखेंगे तो तीन बना हुआ है। अब तीन क्या मिरर फिगर कैसा बनेगा, तो मुझे तो ऑप्शन ए ही सबसे ज़्यादा करेक्ट लग रहा है। फिर भी बाकी ऑप्शंस पे भी अपन सोच लें कि बाकी ऑप्शंस क्या-क्या कहते हैं और कैसे इनमें संभावनाएं बनती हैं या खारिज होती हैं, दोनों तरह से देख लेते हैं अगर कोई पॉसिबिलिटी है या पॉसिबिलिटी नहीं है। ये पूरी तरह से पलट गया फिगर, तो इसके तो चांसेस ख़त्म हो गए। इसमें थोड़ी बहुत संभावनाएं थीं, लेकिन ये आकृति उलट गई है तो इसलिए ये भी ख़त्म हो गया, और वही बात इसके साथ भी है। तो आखिर में ऑप्शन ए बचता है, ऑप्शन ए ही आपके क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन होगा। आप ऑप्शन ए में टिक लगा सकते हैं। अब हम पहुंच चुके हैं खंड आठ में, यानी कि आठवां सेक्शन है, जो पंच होल वाला सेक्शन है। आप क्या करते हैं, किसी आकृति को मोड़ करके उसमें होल कर देते हैं, तो खोलने पे आकृति कैसी बनेगी, कैसी दिखेगी, ये हमको पहचानना होता है। इसमें लिखा है निर्देश, मैं एक बार पढ़ देता हूँ आपके लिए। प्रश्नों में कागज के एक टुकड़े को मोड़ा जाता है छत्तीस से चालीस तक। इसमें भी पांच सवाल मिलेंगे आपको, वो पांचों सवाल हम एक एक करके देख लेते हैं। जैसा कि बाईं ओर समस्या आकृति में दिखाया गया है तथा दाईं ओर चार उत्तर वाली आकृतियां दी गई हैं। कागज को खोलने के बाद बनी हुई आकृति कौन सी होगी उसको चुनना है और आपको टिक लगाना है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ से इसको टर्न किया गया, फिर वापस टर्न कर दिया गया और फिर वापस टर्न कर दिया गया। टर्न करने के बाद दो जगह आपने ये कट मारा है। तो जब ये मैं खोलूंगा इसको ऐसे, ठीक है, इस तरह से खोलने पर ये कट का रिफ्लेक्शन यहाँ दिखेगा और इस कट का रिफ्लेक्शन यहाँ दिखेगा। और ये जब पूरा खोल दूंगा मैं तो ये पार्ट इधर भी वही बनाएगा ऐसे, और ये ऊपर नीचे हो जाएगा, ये भी इस तरह से बन जाएगा और आपका ये वाला पार्ट भी बन जाएगा। तो कुल मिलाकर के अगर आप देखें तो चारों तरफ ये आकृति दिखेगी कुछ इस तरह से, जो ऑप्शन सी में है। ऑप्शन डी, बी या ए कहीं से इसके सही हल नहीं हो सकते, क्योंकि आप खुद ही देख सकते हैं कि आकृति को खोलने के बाद वो कुछ इस तरह का ही बनेगा जैसा सी में दिख रहा है। ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं हम, अगला क्वेश्चन देख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक सैंतीस है, थर्टी सेवन्थ नंबर का क्वेश्चन है। इसमें पहले इसको वर्टिकली टर्न किया, फिर एक बार और मोड़ा है, दो बार मोड़ा है उसने। दो बार मोड़ने के बाद उस पर होल किया है। तो जब ये पहली बार खुलेगा तो दो होल यहाँ बनेंगे, फिर खुलेगा तब दो होल यहाँ बनेंगे और आखिर में दो होल यहाँ बनेंगे। तो इस तरह से, इस तरह से चार होल बनने चाहिए और चार होल ऊपर और चार होल नीचे। तो ये तो हो नहीं सकता क्योंकि इसमें डायरेक्शन पलट गया है, इसमें केवल चार होल है, इसमें चार होल ही है। आखिरी ऑप्शन डी जो है वो ही इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन है। आप इसी को टिक करिएगा, यही आपके क्वेश्चन का करेक्ट सोल्यूशन होगा। अड़तीसवां सवाल, ये भी पंच होल से ही है, रिलेटेड है, इसमें भी आपको उसी तरह से कटिंग करना है। आपने पहले यहाँ से डायगोनली फोल्ड किया और फिर फोल्ड किया, फिर फोल्ड करने के बाद फिर कट किया है। अड़तीसवां सवाल, अड़तीसवां सवाल की आकृति अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको जो आकृति की कटिंग है उसको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। जो इस कॉर्नर में आकृति बन पा रही है इस तरफ, यही आकृति चारों तरफ बननी है। तो आप देख लें इस तरह की आकृति चारों तरफ कहाँ पर बन रही है, और उसके बाद ये जाकर के ऐसे मिल रहा है तो यहाँ बीच में सेंटर पे एक स्क्वायर भी बनना है। तो कुछ इस तरह का फिगर बनेगा जिसमें बीच में आपको एक स्क्वायर या रेक्टेंगल जैसा शेप दिखेगा। ये ऑप्शन ए में ही मुझे दिख रहा है, बाकी बी, सी और डी में कहीं से भी ये ऑप्शन नहीं नज़र आ रहा है, ये फिगर नज़र नहीं आ रहा है। ये इमेज इस तरह से बन पाएगा ऑप्शन ए की तरह। तो ऑप्शन ए में आप टिक लगा दें, ऑप्शन ए ही आपका करेक्ट आंसर होगा। अब हम पहुंच चुके हैं उनचालीसवां थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन में। यहाँ पर जो समस्या आकृति है उसको पहले <clears throat> हॉरिजेंटली एक फोल्ड है, फिर उसके बाद वर्टिकली एक फोल्ड है, उसके बाद इस फोल्डिंग पे आपको होल करके दिखाया गया है। जब आप इसको खोलेंगे तो एक होल यहाँ बनेगा और बिल्कुल यही बात इधर भी होगी, दो होल यहाँ भी बनेगा, इधर भी वही हाल होगा और इधर भी वही हाल होगा। जब चार फोल्ड को वापस खोलेंगे आप तो कुछ इस तरह का फिगर बनेगा। तो ये फिगर मुझे ऑप्शन ए में ही नज़र आ रहा है, बी, सी और डी में ऐसे कोई भी नज़र नहीं आ रहे हैं जिन पे मैं कोई दांव लगा सकूं। तो मेरा सीधा सीधा सिलेक्शन ए के लिए ही होगा, मैं ए को ही पिक करना चाहूँगा। मेरे हिसाब से इसका करेक्ट ऑप्शन ए ही होगा।
चालीसवां सवाल जो कि इस सेक्शन का आखिरी सवाल है, इसमें भी वैसे ही है, एक हॉरिजॉन्टली फोल्ड किया है, फिर वर्टिकली फोल्ड किया है और उसके बाद एक कॉर्नर पे इस तरह से पेंट कर दिया है या कट कर दिया या शेड कर दिया, जो भी बोलिए आप। तो जब आप इसको खोलेंगे तो इस तरफ भी ऐसे ही डार्कन पार्ट मिलेगा आपको, उसके अलावा और कोई चेंज नहीं मिलेगा। फिर वापस इधर भी यही हाल होगा, तो इधर भी आप डार्क कर दें, इधर भी आपको डार्क। तो कुल मिला के सेंटर पे एक डायमंड शेप का मिलेगा जो काले कलर का होगा, और ऐसा केवल ऑप्शन ए में दिख रहा है, बी सी डी इनमें कहीं पर भी ऐसी कोई पॉसिबिलिटी मुझे नहीं दिख रही है। तो मैं समझता हूँ कि ऑप्शन ए के साथ जाना ठीक होगा, ऑप्शन ए ही मेरे सवाल का सही जवाब है। तो ये चालीसवें सवाल का जवाब होगा ऑप्शन ए। आप इसी पे टिक लगाइए, यही आपके क्वेश्चन का करेक्ट सॉल्यूशन होगा। सो डियर चिल्ड्रन, आज की इस वीडियो में हम यहीं तक अपनी बात करेंगे और इकचालीस से लेकर के आगे के सवालों पर अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, ताकि कोई वीडियो लंबी ना हो। आपको जब आप वीडियो स्टडी करने बैठे या देखने बैठे तो आपको चीज़ें आसानी से समझ में आए, आप बोर ना हो। इसलिए मैंने नंबर ऑफ़ वीडियोस भले बढ़ाए हैं पर सेक्शन को एक एक करके डील करने की कोशिश किया है। तो दो सेक्शन आज हमने डील किया है, दो सेक्शन जो बच जा रहे हैं वो अगले वीडियो में आपके साथ हम बात करेंगे, तो वो इस सीरीज़ का चौथा वीडियो हो जाएगा। अभी तीसरे वीडियो में हम यहीं तक अपनी बात रखना चाहेंगे, और आप अगर पिछले दो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि दो इम्पॉर्टेंट सेक्शन उसमें और दो इम्पॉर्टेंट सेक्शन उसमें, इस तरह से एक एक करके हमने सारे क्वेश्चंस को डिस्कस किया हुआ है। तो आप अगर अभी तक नहीं देख पाए हैं तो उनको ज़रूर देखिएगा, और ये वीडियो के बाद अगर आपको पसंद आ रहा हो तो आप ज़रूर इसको लाइक करिए और अपने दोस्तों को बताइए, शेयर करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसका लाभ उठा सकें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।